चलिए बनाते हैं बहुत ही टेस्टी वाली मैगी। सबसे पहले पैन गरम करके उसमें सरसों का तेल डाल के जीरा, हरी मिर्च और कैप्सिकम डाला है मैंने। साथ में अनियन को भी डाल दिया है बारीक काट के। इन सभी को ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा ना ये थोड़ा सा कुक होना चाहिए। सब्जियों का क्रंच बरकरार रहे तभी टेस्ट अच्छा आता है। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग इस चीज़ को बना सकते हो। उसके बाद मैंने इसमें डाला है स्वाद के अनुसार नमक, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, धनिया पाउडर आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच डाल लिया है। मसाले आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। मैंने एकदम परफेक्ट मेजरमेंट बताया है दो लोगों के लिए, दो पैकेट मैगी के हिसाब से। और उसके बाद मैं इसमें पानी डाल दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे मैगी का पैकेट लिया है और मैगी के पैकेट को खोल के अभी मसाले जो इसमें मिलता है ना टेस्ट मेकर, वो मैंने नहीं डाला है, सिर्फ मैगी को ही डाला है। दो पैकेट मैंने मैगी का ले लिया है और इसको अच्छे से उबलने देंगे। और हाँ, अगर आपको पानी कम लगे ना तो आप थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा। मैगी तो अच्छे से कुक होना चाहिए और अगर आपको चाहिए कि ये थोड़ा सा जूसी हो तो आप ना थोड़ा सा पानी बढ़ा के नमक बढ़ा दीजिएगा और टेस्ट मेकर डाल दीजिएगा। अब जब ये मैगी हल्का हल्का उबल जाए ना तब आपको टेस्ट मेकर डाल देना है। आप अलग से भी जो मैगी मसाला आता है ना वो भी डाल सकते हो अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा मसाला वाला खाना है। ये एकदम परफेक्ट तरीका है, सारे मेजरमेंट एकदम परफेक्ट बताया है मैंने। तो ये मैंने डाल दिया है टेस्ट मेकर और इन सभी को अच्छे से डाल के और पका लेंगे। थोड़ा सा पानी मैंने बढ़ा दिया था ताकि मैगी थोड़ा सा अच्छे से कुक हो जाए थोड़ी देर पकाने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैगी अच्छे से कुक हो चुकी है। बस इसी कंसिस्टेंसी पे गैस को बंद करके और मैंने इसको उतार लिया। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैंने ना, मेरे पास चीज़ रखा था तो वो मैंने डाल दिया। अगर आपके पास हो तभी डालिएगा, नहीं हो तो मत डालिएगा। और अब मैंने गैस को बंद कर दिया है चीज़ डाल के। और मेरे छत पे मैंने ना हरी धनिया उगाया था तो वो मैंने थोड़े बहुत ले लिया था। हरी धनिया छत पे उगाना बहुत ज़्यादा आसान है। मैं सोच नहीं रही थी कि सच में इतना अच्छा हरा भरा उग जाएगा, लेकिन हाँ उग गया। तो मैं बहुत खुश थी अपने हरी धनिया को देख के। गमले में ही उगाया है और जो रेगुलर बीज होता है ना, जैसे मसाला पीसने के लिए आता है मेरे घर पे, वही मैंने लिया है। और यहाँ पे एकदम देख सकते हैं कितना अच्छा से ना जो चीज़ है वो भी मेल्ट हो गया है। तो ये बहुत टेस्टी था। बस चीज़ डालने से इसका थोड़ा सा स्वाद इन्हेंस हो जाता है। आपके पास हो तभी डालिएगा, नहीं हो तो कोई ज़रूरी नहीं है, उसके बिना भी आप बना सकते हो। और यहाँ पे मैंने इसको सर्व कर लिया अच्छे से अपने बर्तन में। और उसके बाद मेरे घर पे ना तुरंत ख़त्म हो जाता है। मेरे भैया दीदी सब लोग ना बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं, लेकिन मैं पूछूँ कि कैसा बना है तो बताने में उन लोगों की नाक कट जाती है, नहीं बताते हैं, अच्छा नहीं कि बना ये ये करके बहाने दे देते हैं। तो आप बताइएगा आपको ये recipe कैसी लगी और thanks for watching, bye.